Hello and welcome back to my channel. आज का हमारा टॉपिक रहेगा literary Terms c से स्टार्ट होने वाले। c से स्टार्ट होने वाले कुछ literary Terms जो है आज हम पढ़ेंगे। इससे पहले जो है हम ए से स्टार्ट होने वाले और बी से स्टार्ट होने वाले literary Terms अब तक हम पढ़ चुके हैं। 31 जो है literary Terms अब तक हम कवर कर चुके हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। थर्टी टू, थर्टी टू है हमारा cacophony. Cacophony जो है उन वर्ड्स को कहते हैं जो कि प्रोड्यूस करते हैं एक हार्श और अनप्लीजेंट साउंड, यानी कि एक ऐसा साउंड जो कि सुना ना जा सके, जो हार्श हो और अनप्लीजेंट हो, तो ऐसे शब्द जो है cacophony कहलाते हैं। सेजरा, सीजरा क्या होता है? सीजरा होता है एक नेचुरल पॉज और break in a line of poetry, यानी कि जब आप कोई पोएम पढ़ रहे हो तो पोएम की एक लाइन ख़त्म होती है और दूसरी लाइन स्टार्ट होती है, तो उसके बीच में कोई नेचुरल पॉज आ जाए, कोई रुकावट आ जाए, तो वो कहलाता है सेजरा। यानी कि जब पोएट जो है उसमें कुछ पॉज रख देता है, यानी कि, आ, मतलब दूसरी लाइन स्टार्ट होने से पहले कुछ थोड़ी देर के लिए रुकना। नेक्स्ट हमारा कैंटो। कैंटो जो है एक सेक्शन डिवीज़न होता है लॉन्ग नैरेटिव पोएम का। जब कोई बहुत लंबी पोएम लिखी जाती है तो उनको कैंटो में डिवाइड कर दिया जाता है, जैसे rape of the lock 5 cantos में डिवाइडेड है। इस तरह से जो, आ, लॉन्ग नैरेटिव पोएम है उनको कैंटो में डिवाइड कर दिया जाता है। नेक्स्ट है हमारा कार्पे डियम। कार्पे डियम जो है एक लैटिन फ्राज है और इसका मतलब होता है seize the day. Carpe diem जो है, आ, 2021 के एग्ज़ाम में आ चुका है। और इसमें क्या होता है, जो स्पीकर होता है कार्पे डियम पोएम जब वो लिखता है तो वो एम्फेसिस करता है, वो जोर डालता है, वो बताता है कि जो लाइफ है वो बहुत ही शॉर्ट है और जो टाइम है वो फ्लीट हो रहा है, वो उड़ रहा है, वो जा रहा है हमारे पास से। इसीलिए जो है make the most of present pleasure, जो हमारे पास प्रेजेंट में प्लीज़र है उनको जो है ज़्यादा करो, यानी कि अपने प्रेजेंट को अच्छे से जियो, क्योंकि कल का कोई भरोसा नहीं है कि कल क्या होगा और लाइफ जो है हमारी बहुत ही शॉर्ट है और टाइम जो है भाग रहा है, तो इसे हम बोलते हैं कार्पे डियम। एंड्रयू मॉर्वल की पोएम है टू हिज कॉय मिस्ट्रेस, ये इसका बेस्ट एग्जाम्पल है। नेक्स्ट हमारा आता है कैटास्ट्रॉफे। कैटास्ट्रॉफे जो होता है turning downward of the plot in a classical tragedy, यानी कि जब किसी प्ले का अंत जो है वो दुखद हो, एक ट्रेजेडी के रूप में जब किसी प्ले का अंत हो तो वो कहलाता है कैटास्ट्रॉफे। कैटास्ट्रॉफे के बारे में जो है जब हम ट्रेजेडी पढ़ रहे थे तो वहाँ पर हमने अच्छे से पढ़ा था। कैथार्सिस, कैथार्सिस और कैटास्ट्रॉफे दोनों ही जो है ट्रेजेडी से रिलेटेड है।
और कैथार्सिस का भी मतलब होता है प्योरगेशन ऑफ इमोशंस, यानी कि किसी भी ट्रेजेडी का क्या इफेक्ट पड़ता है ह्यूमन हार्ट पर, वो कैथार्सिस कहलाता है। जब ट्रेजेडी हम देखते हैं, जब कोई प्ले हम देख रहे हैं, तो उसमें जो भी इवेंट्स हो रहे हैं उनको देखकर हमारे अंदर जो है पीटी या फियर की जो फीलिंग्स आती है। जब हम ट्रेजिक हीरो की डेथ को देखते हैं तो हमें जो है फियर, डर लगता है, या हमें जो है उस पर पिटी आती है, आ, मतलब दया आती है, या ट्रेजिक हीरो को जब हम सफ़र करते हुए देखते हैं तो हमारे अंदर भी जो है वैसी ही फीलिंग्स आने लगती है। तो दैट इज़ कॉल्ड कैथार्सिस, यानी कि उनके जो, आ, उनके जो सफरिंग है, उनकी जो डेथ है, उससे हमारे अंदर क्या इमोशंस आते हैं, that is called catharsis. Next है हमारा कैविलियर पोइट्स। कैविलियर पोइट्स जो है रेफर करते हैं seventeen century English royalist poets को। जो सत्रहवीं शताब्दी में इंग्लिश के रॉयलिस्ट पोइट थे तो वो कैविलियर पोइट्स कहलाते हैं। और इन्होंने जो है राइट किया था about courtly love, courtly love के बारे में लिखा करते थे, यानी कि रास प्रेम के बारे में ये लिखा करते थे। और इन्हें सन्स ऑफ बेन कहा जाता है, बेन जॉनसन के सन इनको कहा जाता है। कैविलियर पोइट्स जब 1649 में चार्ल्स फर्स्ट का जो है एसासिनेशन हुआ था तो उस वक्त जो कुछ पोइट्स थे उनके जो है दो ग्रुप में बांट दिया गया था। तो उनमें से एक कैविलियर पोइट था जो कि कोर्टली लव के बारे में लिखा करता था, जो कि राजा के पक्ष में लिखा करता था। और इसके बारे में अगर आपको डिटेल में पढ़ना हो तो कैविलियर पोइट्स पर जो है एक डिटेल में वीडियो मैंने बनाई हुई है, आप वो जाकर देख सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा celtic revival. जो celtic revival है is known as Irish literary renaissance. Irish literary renaissance को जो है हम celtic revival कहते हैं। नेक्स्ट है हमारा नेक्स्ट है हमारा नेक्स्ट caricature. Caricature जो है एक डिवाइस है used in descriptive writing and visual arts in which particular aspects of a subject are exaggerated to create a silly और कॉमिक इफेक्ट। यानी कि एक ऐसी डिवाइस है जो कि राइटिंग या फिर विजुअल आर्ट्स में जो है आ, इसको यूज़ किया जाता है। और इसमें क्या होता है कि कोई सब्जेक्ट हो और तो उसके पार्टिकुलर एस्पेक्ट्स को बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया जाता है, बढ़ा चढ़ाकर उसको कहा जाता है जिससे कि कॉमिक इफेक्ट पैदा हो। यानी कि हमारी जो राइटिंग है उसमें कॉमिक इफेक्ट देने के लिए किसी जी भी शब्द को, किसी भी बात को जो है बहुत ज़्यादा बढ़ा चढ़ाकर कहना कहलाता है caricature. नेक्स्ट है हमारा कैरेक्टर। कैरेक्टर से तो सब जो है सबको पता ही है कि कैरेक्टर क्या होता है। कैरेक्टर की इमेजिनरी पर्सन है जो एक्ट करता है, अपेयर होता है और is refer to an in a literary work. किसी भी लिटरेरी वर्क में जो एक्ट करता है उसे हम कैरेक्टर कहते हैं। कैरेक्टर के बिना है कि जो है कोई स्टोरी नहीं हो सकती। और कैरेक्टर के भी जो है बहुत सारे टाइप्स हैं, और जैसे कि major, minor, flat, round, static, dynamic. Major character जो होता है जो कि मुख्य कैरेक्टर हो उस प्ले का या उस स्टोरी का जिसके इर्द गिर्द जो है स्टोरी घूमती है। माइनर कैरेक्टर होता है जो मेजर कैरेक्टर का कोई फ्रेंड हो सकता है, उसका कोई रिलेटिव हो सकता है।
और flat character, round character, static को डायनेमिक, इन सब के बारे में जो है शॉर्ट स्टोरी जब हमने पढ़ी थी तो उसमें जो है कैरेक्टर के सारे जितने भी जो है टाइप्स होते हैं उन सब के बारे में डिटेल में हमने पढ़ा था। तो आप जो शॉर्ट स्टोरी जाकर देखेंगे तो आप उसमें जो है कैरेक्टर के बारे में आपको डिटेल में मिल जाएगा। इनके अलावा जो एंटागोनिस्ट और प्रोटागोनिस्ट भी होते हैं। प्रोटागोनिस्ट होते हैं जो कि हीरो होते हैं किसी प्ले के स्टोरी के, और एंटागोनिस्ट होते हैं जो कि विलन होते हैं किसी स्टोरी या प्ले के। नेक्स्ट है हमारा नेक्स्ट है हमारा कैजमस। कैजमस क्या होता है? कैजमस होता है प्लेसिंग क्रोवाइज, क्रॉस वाइज, यानी कि क्रॉस वाइज किसी वर्ड्स को लिखना। A reversal of grammatical structures in successive phrase और क्लोज, यानी कि जब हम कोई सेंटेंस लिखते हैं तो दो फ्राज वाला वो सेंटेंस होता है, उसमें दो क्लोज होती हैं और जो सेकंड क्लोज होगी वो फर्स्ट क्लोज की जो है री ऑर्डर में लिखी जाएगी, उसके रिवर्सल में लिखी जाएगी। For example we live to die but die to live, तो इसमें क्या है, वी लिव टू डाई, लेकिन यहाँ पर इसको रिवर्स कर दिया गया है die to live. Fair is foul, foul is fair, और ये लाइन जो है मैकबेथ से ली गई है, एक्ट फर्स्ट सीन फर्स्ट में मैकबेथ इन्हीं लाइन से स्टार्ट होता है। Fair is foul, foul is fair. Beauty is truth, truth is beauty, ये जॉन कीट्स की लाइन है और इसमें जो है देखो रिवर्स किया गया है, ब्यूटी इज ट्रूथ को ट्रूथ इज ब्यूटी कर दिया है। We live to learn and learn to live, यानी कि हम आ, सीखने के लिए जीते हैं और हम जीना सीखते हैं, तो ये भी जो है रिवर्स कर दिया गया है। तो ये होता है कैसमस। नेक्स्ट हमारा कोरस। कोरस जो है एक ग्रुप होता है सिंगर्स का, जो कि प्ले के बीच में आ सकता है, प्ले के स्टार्टिंग में आ सकता है, प्ले के एंड में आ सकता है। वो आपको स्टोरी रिवील करता है, आ, यानी कि वो जो है गा बजाकर जो है आपको स्टोरी के बारे में बताता है, आपको जो है आने वाले इवेंट्स के बारे में वो बता सकता है, या जो इवेंट्स बीत चुके हैं उसके बारे में वो बताता है, या जो चल रहे हैं उसके बारे में वो बताता है। कोरस जो है मोस्टली आपको क्लोजेट प्ले में भी देखने को मिलेंगे और शेक्सपियर ने भी जो है कोरस का बहुत ज़्यादा यूज़ किया है। जॉन मिल्टन का एक प्ले है सैमसन एगोनिस्टिस, उसमें भी जो है कोरस का यूज़ किया गया है। नेक्स्ट है हमारा सरकम सरकम लोकेशन। सरकम लोकेशन जो है होता है एक ऐसा वे, एक ऐसा तरीका जिसमें कि राउंड अबाउट टॉकिंग होती है, यानी कि किसी बात को घुमा फिरा कर कहना, किसी बात को सिंपल वे में ना कहा कर उसे जो है कुछ उसके सब्सटीट्यूट वर्ड यूज़ कर देना या फिर कोई वर्ड को ऐड कर देना। जैसे पास्ट ऑन कहना डाइड के लिए, यानी कि अगर कोई मर गया है तो उसके लिए ये ना कहकर कि ही डाइड, हम उसके लिए कह सकते हैं कि ही पास्ड ऑन, यानी कि वो गुजर गया है। तो इस तरह के वर्ड्स जब हम यूज़ करते हैं जो कि सुनने में अच्छे लगे, यानी कि हर्स वर्ड जो होते हैं उनको यूज़ ना करके उनके अल, आ, उनके जो है इस जगह पर कोई और वर्ड जब हम यूज़ कर लेते हैं तो that is called circumlocution.
नेक्स्ट है हमारा नेक्स्ट है हमारा क्लीशे। क्लीशे क्या होता है? ये एक सेइंग है या रिमार्क है जो कि that is very often made and is therefore not original and not interesting. यानी कि जब आप एक ही बात को बार बार कहते हैं तो वो क्या होता है, वो बोरिंग हो जाती है, वो अपनी ओरिजिनलिटी खो देती है। आपने कोई सीरियल देखा, आप उसे एक बार देखते हो तो आपको बहुत अच्छा लगता है, वो उसी एपिसोड को आप दोबारा देखोगे, तीस बारह देखोगे, चौबारा देखोगे, तो क्या वो अपने जो है ओरिजिनलिटी और अपना जो इंटरेस्ट था वो खो देता है। तो यही कहलाता है कि क्लीशे, यानी कि एक ही बात को बार बार कहना। आपने कोई जोक सुना, आपको हंसी आएगी, आप दोबारा उस जोक को सुनेंगे तो आपको कुछ कम हंसी आएगी, आप तीसरी बार उस जोक को सुनेंगे तो हो सकता है आपको हंसी ना आए। तो डैट इज़ कॉल्ड क्लीशे। यानी कि पहले तो जो है वो बहुत इंटरेस्टिंग लगता है, लेकिन अगर उसी बात को जो है बार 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 दोहराया जाए तो वो क्या हो जाती है, वो बिल्कुल जो है अपना इंटरेस्ट खो देती है, अनओरिजिनल वो हो जाती है। तो that is called cliché. Cliché में जो है आपको ई के ऊपर ऐसा मार्क मिलेगा। नेक्स्ट है हमारा क्लाइमैक्स। क्लाइमैक्स जो है हम फिगर ऑफ स्पीच में भी पढ़ चुके हैं, हाईएस्ट पॉइंट ऑफ डेवलपमेंट, जब डेवलपमेंट का एक हाईएस्ट पॉइंट आता है। क्लाइमैक्स जो है आ, ड्रामा में भी आपको देखने को मिलेगा, जब क्लाइमैक्स आता है, जब ड्रामा अपनी हाई पीक पर होता है। या फिर जो फिगर ऑफ स्पीच भी अगर यूज़, इसका यूज़ करें तो जब हम जो है एक तरह से असेंडिंग ऑर्डर में हम बढ़ते हैं, लाइक I केम, मैं आया, ऐसा मैंने देखा, और आई कंक्वर्ड, और मैंने जीत लिया। यानी कि पहले छोटी बात से स्टार्ट करते हुए हम बड़ी बड़ी बात तक पहुंच जाते हैं, तो वो कहलाता है क्लाइमैक्स। नेक्स्ट है हमारा क्लोजेट ड्रामा। क्लोजेट ड्रामा जो है उस प्ले को कहते हैं, उस ड्रामा को कहते हैं जिसको कि एक्ट नहीं किया जा सकता, केवल जो है पढ़ने के लिए बनाए जाते हैं। एक तरह से जो अलमारी में रखे हुए ड्रामा, या फिर आप इसको कह सकते हैं जहाँ जिसको कि आप एक जगह बैठकर पढ़ सके, वो कहलाता है क्लोजेट ड्रामा। आप उसको एक्ट नहीं कर सकते। जैसे सैमसन एगोनिस्टिस है जॉन मिल्टन का। Next Coleridge school. Coleridge school जो कहा गया था वो एक group of early twenty century critics को कहा गया था। बीसवीं सदी के जो क्रिटिक्स थे उनको जो है कॉलरिज स्कूल कहा गया था। फिर आता है कॉमिक रिलीफ। कॉमिक रिलीफ क्या होता है? कॉमिक रिलीफ जो है ट्रेजिडी में आता है। जब ट्रेजिडी मतलब ट्रेजिडी चल रही होती है तो ट्रेजिडी में क्या होता है, मतलब हर चीज़ जो है गलत ही हो रही होती है और वही दुख, दर्द, फियर, पिटी, ये सब की फीलिंग्स आती है। तो इसमें जो है बीच में कुछ ऐसा सीन डाल दिया जाता है, कुछ ऐसा फनी सा कैरेक्टर डाल दिए जाते हैं जो कि हमें हंसाते हैं, तो वो कहलाता है कॉमिक रिलीफ, यानी कि एक रिलीफ देना। जब हम ट्रेजिडी देख रहे हैं तो उसमें जो है मतलब परेशान है सब, तो उसमें बीच में एक रिलीफ देने के लिए, कॉमिक रिलीफ देने के लिए कुछ characters का कुछ सीन जो है उसमें इंसर्ट कर दिए जाते हैं। तो ये क्या होता है, introduction of comic characters, speeches और सीन इन सीरियस और ट्रेजिक वर्क। सीरियसनेस को कुछ घटाने के लिए कॉमिक रिलीफ को दे दिया जाता है।
कन्फेशनल पोइट्री, अब कन्फेशनल पोइट्री क्या होती है? कन्फेशनल पोइट्री का नाम आते ही हमारे सामने एक नाम आता है कमला दास। कमला दास जी जो इंडियन पोइट्री, इंडियन जो है पोइटेस थी, उन्होंने जो है कन्फेशनल पोइट्री ही लिखी है। उन्होंने जो अपनी लाइफ के बारे में वो सब कुछ लिख देती थी, उनके साथ क्या घटना घटी, उनके साथ क्या होता था, वो क्या फील करती थी। तो कन्फेशनल पोइट्री यही होती है, यानी कि अपने बारे में बताना, एक ऐसी टर्म जो principally apply to the self revealing style of writer, यानी कि उसमें जो है राइटर का जो स्टाइल होता है वो सेल्फ रिवीलिंग होता है, अपने आप को वो रिवील करता है अपनी पोइट्री के through. And use of intimate subject matter, और ऐसे इंटीमेट सब्जेक्ट मैटर को वो यूज़ करता है, यानी कि जो इंटीमेट होते हैं जिनको पब्लिकली नहीं जो है सब ओपन कर सकते, सब जो है पब्लिकली नहीं बता सकते, लेकिन जो कन्फेशनल राइटर है वो अपने इंटीमेट जो सब्जेक्ट मैटर है उनको भी जो है पब्लिकली वो बता देते हैं, अपनी पोइट्री में वो जो है उनको डाल देते हैं। ये एक ब्रांच है पोस्ट मॉडर्निज्म की that emerged in the United State in the nineteen fifties. 1950 में जो है यूनाइटेड स्टेट में ये आई थी, एमर्ज्ड हुई थी। और एक स्टाइल है पोइट्री का that is personal, often use of first personal narrator, first person narrator, यानी कि इसमें जो है फर्स्ट पर्सन नैरेटर आपको देखने को मिलेगा। इसमें जो है यही होगा कि आई, मतलब आई, माई, मी, माइन, इस तरह का जो है यूज़ आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि इस राइटर जो इसमें अपने बारे में बताता है। अगर आप कमला दास की पोइट्री पढ़ेंगे तो उसमें आप देखोगे कि उसमें जो है वो यूज़ करती है आई का जो है बहुत ज़्यादा उसने यूज़ किया कर यूज़ किया है। नोटेबल ऑथर जो है रॉबर्ट लोवेल, सिल्विया पाथ और एलिसिया ओस्टिकर और कमला दास। नेक्स्ट है कोनोटेशन। अब जो है कोनोटेशन क्या होता है? Connotation refers to the secondary और associated meaning of the word. किसी भी वर्ड का जो सेकेंडरी या फिर उसका एसोसिएट मीनिंग होता है उसे हम कोनोटेशन कहते हैं। और नेक्स्ट है हमारा कर्टेन रेजर। अब कर्टेन रेजर क्या है? कर्टेन रेजर जो एक शॉर्ट प्ले होता है बिफोर द मेन प्ले, यानी कि जब मेन प्ले प्रेजेंट किया जाता है तो उससे पहले कोई छोटा सा प्ले रख देना, वो कहलाता है कर्टेन रेजर। कर्टेन का मतलब क्या होता है? पर्दा, रेजर उठाना, यानी कि पर्दे को उठाना। तो कर्टेन रेजर मतलब एक छोटा सा प्ले जो है पहले रख दिया जाता है बड़े प्ले को एक्ट करने से, तो वो होता है कर्टेन रेजर। तो ये थे आ, सी से स्टार्ट होने वाले कुछ literary Terms.